Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? मैं नायरा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। आज हम लोग जो 8 दिसंबर 2019 को पेपर हुआ था, यानी कि CTET केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का जो पेपर हुआ था उसको सॉल्व करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने 1 टू 30 यानी 1 से 30 तक के जो क्वेश्चंस थे उनको सॉल्व किया था। आज का जो है पार्ट आपका यानी कि सेकेंड पार्ट है, उसमें 31 से 60 तक के जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करेंगे। एक ही पार्ट यानी कि एक ही जो पार्ट होता है यानी कि एक ही वीडियो में हम इसलिए 60 क्वेश्चंस नहीं लाते क्योंकि वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाती है। फिर क्या होता है, पढ़ने में ज़्यादा मन नहीं लगता है कि ये बाद में पढ़ लेंगे, इस तरीके से एक कंडीशन बन जाती है। लेकिन ये होता है कि अगर आप शॉर्ट चीज़ें पढ़ेंगे, थोड़ा पढ़ेंगे लेकिन अच्छा पढ़ेंगे तो इससे चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाती हैं। इसलिए जो social science का जो मैं पेपर सॉल्व करवाती हूँ तो इसको मैं दो पार्ट में लेकर आती हूँ, ठीक है ना। तो फ्रेंड्स चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, यानी कि जो 2019 यानी 8 दिसंबर 2019 को पेपर हुआ था उसका थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन और आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन आपसे ना छूटे। क्योंकि क्या होता है, जब आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो नोटिफिकेशन नहीं आ पाती है, फिर आप चीज़ों से वंचित रह जाते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। तो चलते हैं आज की सीरीज़ का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं है। कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए लड़कों एवं लड़कियों को अलग-अलग पंक्तियों में बिठाना, सिर्फ लड़कों को फुटबॉल टूर्नामेंट में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना। अब यहाँ पे देखिए नहीं है ये बात हो रही है, है ये बात नहीं हो रही है। तो सिर्फ लड़कियों को कक्षा का बोर्ड सजाने के लिए कहना, तो इस अकॉर्डिंग देखिए ये भी हो जाता है और ये भी हो जाता है और ये भी हो जाता है। लेकिन आपका हालांकि लड़के कक्षागत चर्चा में दबदबा बनाने का प्रयास करते हैं, लेकिन लड़कियों एवं लड़कों दोनों की सह यानी सहभागिता को प्रोत्साहित किया जाता है। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जेंडर रूढ़िवादिता का उदाहरण नहीं है। तो आपके जो ये तीन ऑप्शन हो जाते हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, ये क्या है, ये आपके जेंडर रूढ़िवादिता के उदाहरण है और जो नहीं है वो आपका फोर हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका फोर आंसर राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक होता है। अतीत की सभी सांस्कृतिक प्रथाओं को बनाए रखना, साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करना, चाहे वे कितने भी पुराने हों, और आपका हो जाता है सभी गैर शाब्दिक स्रोतों का निष्कासन करना, या आपका हो जाता है स्रोतों के ट्राई एंगुलेशन त्रिकोणियों को क्रमबद्धता देना। तो इसमें हम समझ लेते हैं, इसमें आपका हो जाता है, देखिए सामाजिक विज्ञान शिक्षकों को प्रभावी बनाने के लिए निम्नलिखित विषय मुद्दे आवश्यक होते हैं। कौन कौन से? तो साहित्यिक स्रोतों का समालोचनात्मक विश्लेषण करना, भले ही वे कितने ही पुराने क्यों ना हो। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो देखिए पहले तो आपका बी ऑप्शन में हो जाता है, उसके बाद स्रोतों के ट्राई एंगुलेशन त्रिकोणियों को मुख्यता देना, तो आपका डी हो जाता है। इस अकॉर्डिंग आपका बी और डी हो जाता है। देखते हैं बी और डी किस ऑप्शन में है, तो आपका फोर ऑप्शन में है। इस अकॉर्डिंग आपका फोर ऑप्शन राइट हो जाता है, यानी कि बी और डी, ठीक है ना। I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कक्षा में सामाजिक न्याय के प्रति संवेदनशीलता को प्रोत्साहित किया जा सकता है। तो इसमें है कक्षा में विचार विमर्श के दौरान समकालीन जन आंदोलनों और पक्ष समर्थन की कहानियों के अंशों को शामिल करके, या आपका बी हो जाता है भारतीय सामाजिक परिवेश के ऐतिहासिक संदर्भों को एक गैर बराबर शक्ति समीकरण के रूप में देखकर, या सामाजिक न्याय पर आधारित संवैधानिक प्रावधानों को कक्षा चर्चाओं में शामिल करके, या कक्षा के दोषी बच्चों को तुरंत शारीरिक दंड देके। देखिए अब आपका क्या हो जाता है, सबसे पहले तो आपका कक्षा में सामाजिक न्याय के प्रति संवेदनशीलता को प्रोत्साहित किया जा सकता है। तो कैसे किया जा सकता है? तो सबसे पहले तो दंड देना, तो यह तो आपका कट ही गया, ठीक है ना, क्योंकि दंड देना कहीं पे है ही नहीं। दंड देना, सजा दे, देना, आंख दिखाना, मारना पीटना, इस तरह का अगर आपका कहीं पे भी ऑप्शन आ जाता है तो आप उसको कट कर दें। फिर सामाजिक न्याय पर आधारित संवैधानिक प्रावधानों को कक्षा चर्चाओं में शामिल करना, ठीक है ना, तो आपका देखिए ये भी नहीं होता है। उसके बाद भारतीय सामाजिक परिवेश के ऐतिहासिक संदर्भों को एक गैर बराबर शक्ति समीकरण के रूप में देखकर, और जो आपका हो जाता है राइट, यानी कक्षा में विचार विमर्श के दौरान समकालीन जन आंदोलनों और पक्ष समर्थन की कहानियों के अंशों को शामिल करना, तो देखिए ये आपका राइट हो जाता है। अब देख लेते हैं ए, देखिए ए बी और सी, आपका जो थर्ड है, देखिए आपका जो थर्ड हो जाता है, यानी कि देखिए ए बी और सी, कक्षा में कक्षा में विचार विमर्श के दौरान समकालीन जन आंदोलन और पक्ष समर्थन की कहानियों के अंशों को शामिल करना, भारतीय सामाजिक परिवेश के ऐतिहासिक संदर्भों को एक गैर बराबर शक्ति समीकरण के रूप में देखकर, और आपका हो जाता है सामाजिक न्याय पर आधारित संवैधानिक प्रावधानों को कक्षा चर्चाओं में शामिल करके, ठीक है ना। तो जहाँ पे आपका दंड आ जाता है वो आपका गलत हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका थर्ड यानी कि ए, बी और सी हो जाता है। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन है, इतिहास शिक्षा शास्त्र प्रयास करेगा कि इतिहास का निर्माण स्रोतों पर आधारित होता है। इतिहास सामाजिक प्रक्रियाओं में निरंतरता को निरंतरता और बदलाव को खोजे। यह इतिहास व्याख्यानों के विभेदों में संलग्न हो तथा प्रमुख समुदाय के विचारों को अनुमोदित करे। यह इतिहास घटनाओं को एक काल विशेष के सामाजिक राजनीतिक संदर्भ में रख कर देखें। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है वो आपका देखिए ए, बी और डी हो जाता है। कैसे हो जाता है इसको भी समझ लेते हैं। इतिहास का निर्माण स्रोतों पर आधारित होता है, तो जी हाँ होता है। इतिहास सामाजिक प्रक्रियाओं में निरंतरता और बदलाव को खोजें, तो ये भी आपका हो जाता है। उसके बाद इतिहास व्याख्यानों के विभेदों में संलग्न हो तथा प्रमुख समुदाय के विचारों को अनुमोदित करे, तो ये आपका गलत हो जाता है। उसके बाद इतिहास घटनाओं को एक काल विशेष के सामाजिक राजनीतिक संदर्भ में रख कर देखें, तो इस अकॉर्डिंग आपका ए, बी और डी राइट हो जाता है, तो आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन पर चलने से पहले फ्रेंड्स कुछ कुछ चर्चा करना चाहते हैं कि हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें देखिए बहुत कम दिन ही बचे हैं आपके एग्जाम में। तो हमने जो कल वीडियो डाली थी कि आप लोग 12 से 13 दिन में 120 प्लस नंबर कैसे ला सकते हैं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो तैयारी बहुत पहले से कर रहे हैं, वो अब रिवीजन भी करने लगे होंगे मेरे ख्याल से, और मेरे ख्याल से भी क्या मतलब करने ही लगे होंगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, उन लोगों की कुछ प्रॉब्लम्स रही होती हैं या तो वो वर्किंग होते हैं, तो क्या होता है तैयारी अब उन लोगों ने स्टार्ट की है, लेकिन ये भी सोच रहे हैं कि तैयारी कैसे हो जो हम पासिंग मार्क्स ला सके। तो उसी मतलब उसी के अकॉर्डिंग वीडियो बनाई हमने, जिसमें यही बताया गया है, हमने यही मतलब इसी चीज़ पे डिस्कस की है कि किस तरह से आप तैयारी करें, क्या-क्या चीज़ आप पढ़ें जिससे आपके इतने कम दिनों में 120 प्लस नंबर आ जाएं। तो फ्रेंड्स आप लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं और जान सकते हैं कि किस तरह से तैयारी करें, क्योंकि क्या होता है कि पढ़ने का क्या, आप 24 घंटे पढ़ें, ठीक है ना, लेकिन जब तक आपको ये नहीं पता होता है कि क्या चीज़ें पढ़नी है, जो सिलेबस में है आप वो चीज़ें पढ़ेंगे तो आपको उसमें बेनिफिट मिलता है, क्योंकि जब आप एग्ज़ाम देने बैठेंगे तो क्योंकि आपका एनसीईआरटी ही से सब कुछ आता है। लेकिन बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे बुक्स में है कि किसी के भी पेपर होते हैं, CTET की, CTET के हो गए, यूपी टेट के हो गए, और भी एग्ज़ाम के होते हैं, लेकिन जो चीज़ हमारे सिलेबस में नहीं है तो उसको हम इस वक्त पढ़ने से हमारा कोई फ़ायदा नहीं होता है। तो इसलिए इसी बात यानी इसी की डिस्कस करने के लिए कि किस तरह से हम सिलेबस को पढ़ें, हमारा सिलेबस कितना है, हमको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है और इतने कम टाइम में हम इतने नंबर कैसे लाए, तो इसी पर डिस्कस की गई है। सो आप उस वीडियो को देख लें तो आपको मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, प्रदूषण रहित हवा का अधिकार भारत में किस मौलिक अधिकार के भाग के रूप में स्वीकारा गया है? तो आज़ादी, समानता, जीवन या न्याय। तो इसको समझ लेते हैं। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय में ए I R उन्नीस सौ सत्तासी कब? तो उन्नीस सौ सत्तासी यानी नाइनटीन एट्टी सेवन एस सी एक हज़ार छियासी के बाद में संविधान के अनुच्छेद 21, संविधान के अनुच्छेद 21 की व्याख्या की प्रत्येक व्यक्ति को प्रदूषण मुक्त वातावरण में जीने का मौलिक अधिकार है, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो थर्ड ऑप्शन हो जाता है वो राइट हो जाता है, यानी कि जीवन। चलते हैं, देख लेते हैं क्वेश्चन। भारत का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता मुहावरे का निर्माण किसने किया था? तो राजेंद्र प्रसाद ने, जवाहरलाल नेहरू ने, बी आर अंबेडकर ने या एम के गांधी ने। तो इसका जो राइट आंसर हो जाता है यानी कि विविधता में एकता मुहावरे का निर्माण जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था। आपका सेकंड ऑप्शन राइट हो जाता है। और इसको समझ लेते हैं कि देखिए, भारत का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता मुहावरे का निर्माण भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी ने किया था। उनका मानना था कि विभिन्न भाषाओं, धर्म, खान-पान के बावजूद भारत में एकता है, क्योंकि देखिए हमारे देश में खान पान अलग है, धर्म अलग है, सब कुछ है, लेकिन फिर भी एकता है। समुदायों की एक दूसरे पर परस्पर निर्भरता और बंधन एक यानी बंधन आदि एकता की कड़ी है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है, जैसा कि अभी हम लोगों ने डिस्कस की, और आपको बहुत अच्छे से पता है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, यानी कि सेकंड ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, ना कि मतदान द्वारा चुने चुन कर आते हैं? तो आपका जीरो, कोई भी नहीं, चार, एक या दो, तो आपका राइट आंसर दो हो जाता है। इसको समझ लेते हैं। देखिए, यदि राष्ट्रपति को विदित है कि लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय, आपको देखिए एंग्लो इंडियन समुदाय किसको कहते हैं, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, क्योंकि इस पे भी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अभी जो हम टॉपिक आपको पढ़ा रहे थे उसमें एंग्लो इंडियन के बारे में डिटेल में चर्चा की है, तो इसलिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इंडियन समुदाय को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिलता तो वह भारतीय संविधान के अनुच्छेद, देखिए अनुच्छेद 331, अनुच्छेद 331 के अंतर्गत अधिकतम दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। कितने सदस्यों को? तो दो सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। उन सदस्यों के अधिकार और कर्तव्य वही होंगे जो अन्य निर्वाचित 543, कितने? 543 सदस्यों के हैं। लोकसभा में अधिकतम कितने हैं? तो पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। कितने अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? तो पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं। आप लोग इन चीज जो ये पॉइंट्स मैं बताते चल रही हूँ इनको नोट डाउन करते रहिए, क्योंकि इसमें से आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे, ठीक है ना। तो क्या मैं बता रही थी कि लोकसभा में अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्य हो सकते हैं और वर्तमान में सदस्यों की संख्या कितनी है? कोई लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि वर्तमान में सदस्यों की संख्या कितनी है। तो मैं बता देती हूँ 545। कितनी है वर्तमान में? तो 545। आप लोग बहुत अच्छे से याद रखिएगा कि वर्तमान में सदस्यों की संख्या 545 है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो दो हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, वर्ष 2006 में नेपाल में सरकार का रूप राजतंत्र में बदलकर डैश हो गया। अल्पतंत्र, एकतंत्र, तानाशाही, लोकतंत्र। तो इसको समझ लेते हैं। देखिए, जून 2006 में नेपाली संसद ने 200 वर्ष पुरानी राजशाही को समाप्त करके, कितनी वर्ष पुरानी? तो 200 वर्ष, 200 देखिए वर्ष पुरानी, ठीक है ना, 200 वर्ष पुरानी राजशाही को समाप्त कर, किसको समाप्त कर? तो राजशाही को समाप्त कर लोक लोकतंत्र की स्थापना की। किसकी स्थापना की? तो लोकतंत्र की स्थापना की। और 2008 में वहां निर्वाचित सरकार शासन कर रही है। नेपाल का आधिकारिक नाम संघीय लोकतांत्रिक गणराज्य कर दिया गया है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका फोर, यानी कि लोकतंत्र, ठीक है ना। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। जन स्वास्थ्य के क्षेत्र में कोस्टा रिका उपागम किसे कहा गया है? तो देखिए कोस्टा रिका, इसमें देख लेते हैं, सेना के जवानों के स्वास्थ्य पर खर्चा करना या स्वास्थ्य और सुरक्षा पर एक समान खर्च करना या सुरक्षा बजट पर स्वास्थ्य बजट से ज़्यादा खर्च करना या सैन्य बल ना रखना ताकि जन स्वास्थ्य पर ज़्यादा खर्च किया जा सके। तो समझ लेते हैं। देखिए कोस्टा रिका, तो कोस्टा रिका की सरकार अपने सभी नागरिकों को सुरक्षित पेयजल, क्या है कोस्टा रिका की जो सरकार है वो सुरक्षित पेयजल, क्या है तो सुरक्षित पेय और जल, शॉर्टकट में मैंने पेय लिख दिया, चलिए मैं कर देती हूँ। पेयजल, आवास, स्वच्छता और पोषण जैसी सभी बुनियादी सुविधाएं प्रदान करती है और वहाँ की सरकार के लिए स्वास्थ्य एक प्राथमिक एजेंडा है। क्या है? तो जो स्वास्थ्य है, स्वास्थ्य है वो प्राथमिक एजेंडा है। अर्थात यानी कहने का मतलब यह है कि कोस्टा रिका दृष्टिकोण से अभिप्राय है स्थायी सेना और रक्षा बजट को समाप्त करना, जिसके अंतर्गत देश अपने नागरिकों की मूलभूत सुविधाओं पर अधिक धन खर्च कर सके। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो सैन्य बल ना रखना ताकि जन स्वास्थ्य पर ज़्यादा खर्च किया जा सके। फोर ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन पर चलने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दें। क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय उच्चतम न्यायालय ने विशाखा निर्देश की रचना महिलाओं को डैश यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए की। अब देखिए यहाँ पे विशाखा निर्देश की रचना कैसे आ, यानी कैसे हुई है कि यानी कि विशाखा निर्देश की रचना महिलाओं को डैश यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए की गई है। कहाँ पर? तो सड़कों पर या गाड़ियों में या कार्यस्थलों पर या वैवाहिक संबंधों में। तो इसको समझ लेते हैं। देखिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में, कब? तो उन्नीस सौ सत्तानवे में विशाखा निर्देश की रचना महिलाओं को कार्यस्थलों पर यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए की गई थी। देखिए कब की थी, तो उन्नीस सौ सत्तानवे में। और कहाँ, किस लिए की थी कि जो कार्यस्थल है वहां पर यौन उत्पीड़न से बचाने के लिए। और भारतीय संसद ने वर्ष 2013 में इस निर्देश के स्थान पर कार्यस्थल पर, कब, तो दो हज़ार तेरह, 2013 में इस निर्देश के स्थान पर कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम निर्मित किया। तो इस अकॉर्डिंग जो आपका आंसर हो जाता है वो हो जाता है कार्य स्थलों पर, यानी कि विशाखा निर्देश तो कार्य स्थलों पर। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन भारत में एक राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं? तो अटॉर्नी जनरल, विधानसभा के सदस्य, संसद के सदस्य या केंद्र सरकार। तो इसमें जो आपका राइट आंसर हो जाता है वो आपका केंद्र सरकार हो जाता है। क्यों हो जाता है इसको समझ लेते हैं कि भारत में एक राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति अनुच्छेद 155, कितना, तो अनुच्छेद 155 द्वारा 5 वर्षों के लिए की जाती है। और राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत या कार्यकाल पांचवा वर्ष तक अपने पद पर रह सकता है। और राष्ट्रपति केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान होता है, यानी कौन होता है, तो राष्ट्रपति केंद्र सरकार का संवैधानिक, देखिए सम, आ, क्या होता है, तो संवैधानिक प्रधान होता है, उसे नाममात्र का शासक कहा जाता है, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है तो वो आपका केंद्र सरकार हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण प्रशासनिक अधिकारी नहीं है? तो लेखपाल है, पटवारी है, नगर निगम वार्ड काउंसलर है या भूमि रिकॉर्ड अधिकारी है। तो इसको समझ लेते हैं कि कौन सा नहीं है, ये यहाँ पे क्वेश्चन है। तो देखिए नगर निगम वार्ड काउंसलर ग्रामीण प्रशासनिक अधिकारी नहीं है। इनका निर्वाचन नगर पालिका परिषद में एक विशिष्ट वार्ड के मतदाताओं यानी मतदाताओं द्वारा किया गया। इन इसके अतिरिक्त लेखपाल या पटवारी या भूमि रिकॉर्ड अधिकारी सभी एक ही पद हैं। तो इसलिए आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका थर्ड ऑप्शन यानी कि नगर निगम वार्ड, वार्ड काउंसलर। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है भारतीय उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए डी के बासु निर्देश क्या है? गिरफ्तारी, नजरबंदी और पूछताछ के दौरान पुलिस द्वारा पालन की जाने वाली क्रियाओं से जुड़े निर्देश या कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की रोकथाम के लिए निर्देश या बच्चों के हानिकारक रोजगारों से बचाव के लिए निर्देश या घरेलू हिंसा से महिलाओं के बचाव के निर्देश। तो आपका जो आंसर हो जाता है, यानी भारतीय उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए डी के बासु निर्देश क्या है, तो गिरफ्तारी, नजरबंदी और पूछताछ के दौरान पुलिस द्वारा पालन की जाने वाली प्रक्रियाओं से जुड़े निर्देश, यानी कि आपका ए ऑप्शन राइट हो जाता है, फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। वन अधिकार कानून 2006 अपने शीर्षक में कौन सी श्रेणी के अधिकारों को स्वीकारता है? तो इसमें है अति पिछड़ी जातियां, अनुसूचित जनजातियां, अनुसूचित जातियां या आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग। तो इसका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है, यानी वन अधिकार कानून 2006 अपने शीर्षक में कौन सी श्रेणी के अधिकारों को स्वीकारता है, तो आपका अनुसूचित जनजाति हो जाता है, यानी कि आपका जो सेकंड ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, द्वितीय स्रोत का एक उदाहरण है हमारे अतीत फर्स्ट कक्षा छः के लिए एनसीईआरटी की इतिहास की पाठ्य पुस्तक, संविधान यानी भारत का संविधान या जनगणना रिपोर्ट 2011 या जन्म एवं मृत्यु के पंजीकरण रिकॉर्ड। तो इसका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है हमारे अतीत फर्स्ट कक्षा छः के लिए एनसीईआरटी की इतिहास की पाठ्यपुस्तक, यानी द्वितीय स्रोत का एक उदाहरण है। जो द्वितीय स्रोत है वो है, तो इस पे थोड़ी सी रोशनी डाल लेते हैं। देखिए प्रश्न अनुसार यानी प्रश्न के अनुसार क्या होता है, द्वितीय स्रोत का एक उदाहरण हमारे अतीत फर्स्ट कक्षा छः के लिए एनसीईआरटी की इतिहास की पाठ्यपुस्तक। अन्य उदाहरण यानी और उदाहरण हो जाते हैं जैसे सूची, पुस्तक सूची, जीवन संबंधी कार्ड, डिक्शनरी पुस्तकें, शब्दकोश, विश्वकोश, एटलस आदि। घटना के बाद पत्रिकाओं एवं समाचार पत्रों एवं पत्रिकाओं के लेख, साहित्य समीक्षा और समीक्षा लेख, इतिहास की पुस्तकें, टीकाएं और ग्रंथ पाठ पुस्तकें, सूचकांक और सार आलोचना की व्याख्या का कार्य है। तो चलते हैं, देखिए आपका जो ऑप्शन राइट हो जाता है वो आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कथन पर विचार कीजिए। तो परीक्षाएं तंत्र की सुविधा के लिए निर्मित कृत्रिम परिस्थितियां हैं, ना कि व्यक्तिगत शिक्षार्थी के लिए। सेकंड यानी बी आपका हो जाता है, स्मृति परीक्षण से दूर दक्षताओं के परीक्षण पर जोर के रूप में बदलाव सामाजिक विज्ञान की कक्षाओं में तनाव को कम करेगा। तो आपका जो देखिए ये हो जाता है, इसमें क्या है कि ए है परीक्षाएं तंत्र की सुविधा के लिए निर्मित कृत्रिम परिस्थितियां, ना कि व्यक्तिगत शिक्षार्थी के लिए सही प्रतीत हो रहा है। और विश्व में खुली प्रतियोगिता के द्वारा सर्वप्रथम सिविल सेवा परीक्षाओं का आयोजन चीन में किया गया। और बी का जो है, इसके अलावा देखिए स्मृति यानी स्मृति परीक्षण से दूर दक्षताओं के परीक्षण पर यानी जारे के रूप में बदलाव सामाजिक क्या है, कक्षा में तनाव और कक्षा में तनाव को कम करेगा। इसलिए दिए गए कथन देखिए दोनों सही हो जाते हैं। कौन से हो जाते हैं? तो दोनों सही कथन हो जाते हैं, यानी दोनों कथन ए और बी सही हैं, इसलिए आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। सामाजिक विज्ञान के अध्यापक अध्यापिका का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए तो समाज में यथास्थिति बनाए रखने तथा सरकार के सभी सभी निर्णयों को स्वीकार करने के लिए शिक्षार्थियों को तैयार करना। तो ये आपका क्या, और इसके बाद और देख लेते हैं कि शिक्षार्थियों में प्रतिस्पर्धा जागृत करना या सभी तत्वों को समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच संबंधों का बोध कराना या शिक्षार्थियों को सामाजिक ऐतिहासिक तथ्य याद करवाना। तो जहाँ पे याद करवाने वाली बात हो वो आप कट कर देंगे, ठीक है ना, याद आपका नेगेटिव हो जाता है। और आपका जो देख लेते हैं क्या है, सामाजिक विज्ञान के अध्यापक अध्यापिका का मुख्य उद्देश्य होना चाहिए। तो क्या उद्देश्य होना चाहिए आपका जो सैतालीस नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें आपका जो सभी तत्व जो समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच संबंधों का बोध कराना, इस अकॉर्डिंग आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए प्रतिस्पर्धा आ गई, तो प्रतिस्पर्धा तो आपका गलत ही हो जाता है। और आपका समाज के यथास्थिति बनाए रखने तथा सरकार के सभी निर्णयों को स्वीकार करने के लिए शिक्षार्थी को तैयार करना, ठीक है ना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका थर्ड हो जाता है, यानी कि सभी तत्व जो समाज का निर्माण करते हैं उनके बीच संबंधों का बोध कराना। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। सामाजिक विज्ञान में आकलन का मुख्य उद्देश्य शिक्षार्थियों को प्रतिपुष्टि देना तथा मानक स्थापित करना जिसको पाने के लिए वे प्रयासरत हैं। पाठ्य पुस्तक ज्ञान को याद करने की क्षमताओं के लिए परीक्षा में तनाव को कम, कम करना है, शिक्षार्थियों को वर्गीकृत करने एवं चिन्हित करने के लिए या शिक्षार्थियों के बीच सामाजिक विभेदों को दर्शाने के लिए। तो इसमें जो आपका आंसर हो जाता है वो हो जाता है शिक्षार्थियों को प्रतिपुष्टि देना तथा मानक स्थापित करना जिसको पाने के लिए वे प्रयासरत हैं, ठीक है ना। इस तरह आप जैसे कहें कि यहाँ पे मानक जो है, मानक तो गलत हो जाता है, लेकिन यहाँ पे आप इसको समझे भी तो कि जिनको पाने के लिए वे प्रयासरत हैं, जहाँ पे प्रयास किया जा रहा हो तो वो तो आपका आंसर राइट हो जाता है, ठीक है ना। और पाठ्य पुस्तक को याद करने की क्षमता के लिए परीक्षा में तनाव को कम करना, अब याद करने की बात यहाँ पे हो रही है।
या शिक्षा या शिक्षार्थियों को वर्गीकृत एवं चिन्हित करने के लिए या शिक्षार्थियों के बीच सामाजिक विभेदों को दर्शाने के लिए, तो ये आपके नहीं, इसलिए आपका फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है सामाजिक विज्ञान, क्या है? सामाजिक विज्ञान की कक्षा में फिल्मों को एक प्रभावी शैक्षणिक उपकरण के रूप में प्रयोग किया जा सकता है क्योंकि फिल्में कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया को ला सकती हैं। अब इसको देखें, समझ लें क्या है कि फिल्में कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया को ला सकती हैं। फिल्में अनदेखे और अनसुने संदर्भों को खोजने की शक्ति से प्रेरित करती हैं। फिल्में ऐसी कहानियों, संवादों और छवियों को मापने लाती हैं, यानी सामने लाती हैं जो जीवन में हमसे दूर हो सकती हैं। या फिल्में एक वस्तुनिष्ठ माध्यम है जो छात्रों को एक ही तरीके से अपने विचार प्रस्तुत करने के लिए प्रोत्साहित कर सकती हैं। तो इसमें हम देख लेते हैं, इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है ए बी और सी हो जाता है। देखिए क्यों हो जाता है ए बी और सी। देखिए फिल्में कक्षा के भीतर बाहरी दुनिया को ला सकती हैं, फिल्में अनदेखे और अनसुने संदर्भों को खोजने की शक्ति को प्रेरित करती है और फिल्में ऐसी कहानियों, संवादों और छवियों को सामने लाती हैं जो जीवन से हमसे दूर हो सकती हैं। और इसमें देखिए डी वाला भी पढ़ लेते हैं ऑप्शन, फिल्में एक वस्तुनिष्ठ माध्यम है जो छात्रों को एक ही, अब जहाँ पे इस तरह से होता है एक ही तरीके से अपने विचार प्रस्तुत करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं, तो ये आपका रॉन्ग हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका ए बी और सी और आपका ए बी और सी आपका सेकंड ऑप्शन में है, यानी कि सेकंड ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। कक्षा में देखिए, कक्षा में मानचित्र के प्रयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सही कौन है? तो मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है। चिरकाल से उत्तर को सदा सभी सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में मानचित्र के ऊपर दर्शाया गया है। मानचित्र एक त्रिआयामी साधन है, जबकि हम एक दो आयामी दुनिया में रहते हैं। यह शिक्षार्थी में समय की अवधारणा को विकसित करने के लिए मानचित्र एक सहायक सामग्री है। तो इसमें हम समझ लेते हैं, देखिए मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है, ठीक है ना। क्या है? मानचित्र एक सामाजिक राजनीतिक निर्मित है। उसके बाद ये आपका राइट हो जाता है, यानी पॉजिटिव हो जाता है। चिरकाल में उत्तर को सदा सभी सामाजिक राजनीतिक संदर्भों में मानचित्र के ऊपर दर्शाया गया है, ठीक है ना, तो ये भी आपका राइट हो जाता है। उसके बाद मानचित्र एक त्रिआयामी साधन है, जबकि हम एक दो आयामी दुनिया में रहते हैं। तो आपके जो ए बी और सी, अब डी वाला भी देख लेते हैं। शिक्षार्थी में समय की अवधारणा को विकसित करने के लिए मानचित्र एक सहायक सामग्री है। तो आपका इस अकॉर्डिंग जो ए बी और सी हो जाता है, यानी फर्स्ट ऑप्शन ये राइट हो जाता है और डी आपका रॉन्ग हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। शिक्षार्थियों के जीवन में अधिगम को जोड़ने के प्रयास में सामाजिक विज्ञान के शिक्षक को चाहिए कि ए विषय वस्तु में विविध सांस्कृतिक दृष्टिकोणों को इरादतन जानबूझकर यानी एवं सुस्पष्ट शामिल करें। कक्षा में शिक्षार्थियों को उनके निजी एवं पारिवारिक संदर्भ में चिन्हित करना या शिक्षार्थियों को अपने उदाहरणों एवं अनुभवों को कक्षा में साझा करने के लिए मौका दें। तो आपका इसमें जो आंसर हो जाता है वो आपका देखिए कौन कौन से आपके राइट हो जाते हैं। विषय वस्तु में विविध सांस्कृतिक दृष्टिकोणों को इरादतन यानी जानबूझकर एवं सुस्पष्ट शामिल करें। और आपका हो जाता है कक्षा में शिक्षार्थियों को उनके निजी एवं पारिवारिक संदर्भ में चिन्हित करें, तो ये आपका गलत हो जाता है। उसके बाद शिक्षार्थियों को अपने उदाहरणों एवं अनुभवों को कक्षा में साझा करने का मौका दें। तो जी हाँ, शिक्षार्थियों को अगर आप अनुभवों को साझा करने और उदाहरणों को साझा करने का मौका देंगे तो बच्चे बहुत अच्छे से सीखेंगे। इसलिए आपका जो ए और सी हो जाता है वो राइट हो जाता है, यानी कि थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। इतिहास पढ़ते वक्त वंशावली चार्ट का प्रयोग होता है किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चित्रित करने के लिए या अनुक्रम एवं प्रकार्यात्मक संबंधों को दर्शाने के लिए या एक कालक्रमिक रूपरेखा देने के लिए या विद्यार्थियों में स्थान की अवधारणा विकसित करने के लिए। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है, यानी कि देखिए किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को क्या करना है, विकास को चित्रित करने के लिए, तो आपका ये राइट हो जाता है। उसके बाद सॉरी
ये है वही कहीं दिया तो मैं अपना।
देखिए इसमें आप समझ लें कि कौन सा इसका राइट आंसर हो जाता है, तो आपका ए बी और सी आपका ये राइट हो जाता है, यानी कि आपका सेकंड ऑप्शन राइट हो जाता है। समझ लेते हैं ए बी और सी कैसे राइट हो जाते हैं। तो किसी साम्राज्य या वंश के वर्धन एवं विकास को चित्रित करने के लिए, उसके बाद अनुक्रम एवं प्रक्रियात्मक संबंधों को दर्शाने के लिए, और उसके बाद आपका हो जाता है एक कालक्रमिक रूपरेखा देने के लिए। और डी भी ऑप्शन देख लेते हैं, शिक्षार्थियों में स्थान की अवधारणा विकसित करने के लिए, तो ये आपका रॉन्ग हो जाता है। इस अकॉर्डिंग आपका जो सेकंड ऑप्शन है ए बी और सी, ये आपका राइट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, दृष्टि बाधित परीक्षार्थियों के साथ कार्य करते समय एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक को किस प्रकार से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अनुकूलन करना चाहिए? तो इसमें देख लेते हैं, यथोचित विराम तथा पुनरावृत्ति के साथ स्पष्ट एवं उच्च आवाज में बोलना या विविध प्रकार के आकर्षक दृश्यों वाले कार्य पत्रों का प्रयोग करना या मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना करने के अवसरों को उत्पन्न करना, या आपका हो जाता है कक्षा में चर्चा के दौरान टेक्सटाइल स्पर्श करने वाली सामग्रियों को शामिल करना। तो आपका जो देखिए आंसर कौन सा राइट हो जाता है आपका, देख लेते हैं। इसमें आपके पहले ये आप देख लें बी सी डी सही है या ए और बी सही है या ए सी डी सही है या केवल बी सही है। तो आपका देखिए सबसे पहले है यथोचित, यथोचित विराम तथा पुनरावृत्ति के साथ स्पष्ट एवं उच्च आवाज में बोलना, ये आपका राइट हो जाता है। उसके बाद विविध प्रकार के आकर्षक दृश्यों वाले कार्य पत्रों का प्रयोग करना, ये आपका रॉन्ग हो जाता है। मौखिक संकेतों द्वारा कल्पना करने के अवसरों को उत्पन्न करना, जहाँ पे अवसर की बात आ जाए वहाँ पे आपका राइट हो जाता है। उसके बाद कक्षा में चर्चा के दौरान टेक्सटाइल यानी स्पर्श करने वाली सामग्रियों को शामिल करना चाहिए। तो टेक्सटाइल यानी स्पर्श करने, और बात यहाँ पे किसकी हो रही है तो ये भी समझ लेते हैं। तो बात आपकी हो रही है दृष्टिबाधित, तो जो टच करने वाली यानी स्पर्श करने वाली सामग्री है वो तो दृष्टिबाधित बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो थर्ड ऑप्शन यानी ए, सी और डी वो राइट हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद क्वेश्चन है सामाजिक विज्ञान शिक्षण में प्रोजेक्ट विधि के कथनों पर विचार कीजिए। यह उपयोगितावादी दृष्टिकोण से प्रेरित है, यह शिक्षार्थियों को खोजी बना देता है, यह पूर्ण रूपेण एक शिक्षक केंद्रित विधि है, या यह स्वयं निर्देशित क्रियाकलापों द्वारा अधिगम को मानती है। तो इसको समझ लेते हैं। इसमें आपका देखिए यह उपयोगितावादी दृष्टिकोण से प्रेरित है, तो आपका राइट हो जाता है। उसके बाद यानी कि ए ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद देख लेते हैं यह शिक्षार्थियों को खोजी बना देता है, तो ये भी आपका बी ऑप्शन भी राइट हो जाता है। उसके बाद यह पूर्ण रूपेण एक शिक्षक केंद्रित है, तो ये आपका गलत हो जाता है क्योंकि शिक्षक केंद्रित नहीं, अब तो क्या है बाल केंद्रित होना चाहिए ना। उसके बाद यह स्वयं निर्देशित क्रियाकलापों द्वारा अधिगम को मानती है, तो ये आपका ऑप्शन हो जाता है, यानी ए, बी और डी। देख लेते हैं ए, बी और डी किस ऑप्शन में है, तो फोर ऑप्शन में है ए, बी और डी, यानी कि फोर ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है अन्वेषण की इच्छुक रचनात्मक दृष्टिकोण से एक सामाजिक विज्ञान की शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों को किस रूप में देखेगी, तो ये हम देख लेते हैं।
इसमें आपका देखिए सामाजिक प्रक्रियाओं में खोज करने की उत्सुक, ये आपका राइट हो जाता है क्योंकि खोज करने की यहाँ पे बात हो रही है। उसके बाद स्रोतों के आधार पर कल्पनाशील, तो ये भी देखिए स्रोतों के आधार पर कल्पनाशील। उसके बाद है समस्याओं के समाधान के सुझावों की कोशिश करने वाले, तो यहाँ पे देखिए जो समस्या आई है यानी परेशानी है उसके सुझाव को, सुझावों की कोशिश की जा रही है, तो जहाँ पे कोशिश की जाए वो पॉजिटिव हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका ए, बी और सी हो जाता है। अब डी देख लेते हैं, विवादास्पद मुद्दों को उच्चतर शिक्षा के स्तर पर चर्चा करने के लिए स्थगित करने वाले, तो ये आपका रॉन्ग हो जाता है। इस अकॉर्डिंग आपका ए, बी और सी राइट हो जाता है। ए, बी और सी आपका थर्ड ऑप्शन में है, इसलिए third option is the right answer है। सामाजिक विज्ञान के पाठ्यचर्या को अधिक समावेशी बनाने में निम्न में से कौन सहायक हो सकता है? तो पाठ्यचर्या को जेंडर संबंधित मुद्दों से जोड़ना या कक्षा में एक रूप निर्देश एवं एक निश्चित शिक्षण शैली या विभिन्न स्रोतों को शामिल करना, आधिकारिक एवं निम्न वर्गीय प्रसंगों के या एक परीक्षा पत्र सभी शिक्षार्थियों के लिए। तो इसमें आंसर देख लेते हैं। इसमें आपका हो जाता है, देखिए पाठ्यचर्या को जेंडर संबंधित मुद्दों से जोड़ना, तो इसमें आपका ए हो जाता है। उसके बाद आपका हो जाता है कक्षा में एक रूप निर्देश एवं एक निश्चित शिक्षण शैली, ये आपका देखिए गलत हो जाता है। उसके बाद विभिन्न स्रोतों को शामिल करना आधिकारिक एवं निम्न वर्गीय प्रसंगों से, तो आपका जो सी है वो राइट हो जाता है। एक परीक्षा पत्र सभी शिक्षार्थियों के लिए, तो ये आपका ए और सी राइट हो जाता है और ए और सी आपका थर्ड ऑप्शन में, यानी कि थर्ड ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। विद्यार्थियों को विवेचनात्मक होना क्यों सीखना चाहिए? तो एक रूप समशील दृष्टिकोण की कद्र करने के लिए, कमियों को इंगित करने के लिए, हम लगभग सभी चीज़ों पर दोषदर्शी होने के लिए, समाज में यथास्थिति बनाए रखने के लिए या यह समझने के लिए कि मुद्दे उनकी खुद की ज़िंदगी से कैसे जुड़े हुए हैं। तो इसमें आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है फोर ऑप्शन, यानी कि यह समझने के लिए कि मुद्दे उनकी खुद की ज़िंदगी से कैसे जुड़े हुए हैं। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित उदाहरणों में से विविधता को दर्शाने वाले उदाहरण का चयन करें। परितोष को बांग्ला अच्छी आती है, यही सुचिता हिंदी बोलती है। देखिए क्या है यहाँ पे, निम्नलिखित उदाहरणों में से विविधता को दर्शाने वाले उदाहरण का चयन करें। तो परि यानी परितोष को बांग्ला अच्छी लगती है, वही सुचिता हिंदी बोलती है। सरोज को स्कूल जाने का अवसर मिला जबकि निर्मला को स्कूल जाने का अवसर नहीं मिला, तो ये आपका गलत हो जाता है।
एलेन एक गरीब परिवार से वास्ता रखता है, जबकि साइमन का परिवार बहुत अमीर है, ये भी आपका नहीं है, क्योंकि यहाँ पे विविधता की बात हो रही है। रघु रमेश को फुटबॉल की टीम में शामिल करना चाहता है क्योंकि वह समाज के खास समुदाय से है। यहाँ पे देखिए आपका जो आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा विकल्प ए, यानी कि परितोष को बांग्ला अच्छी लगती है, वही सुचिता हिंदी बोलती है। ये आपका क्या हो जाएगा, यह विविधता को दर्शाने वाले उदाहरण, यानी दर्शाने वाला उदाहरण हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग ए ऑप्शन यानी first option is the right answer. उसके बाद चलते हैं आज की सीरीज का लास्ट सेकेंड क्वेश्चन देख लेते हैं। एक स्कूल के सामाजिक विज्ञान के शैक्षणिक भ्रमण में जीरो, बोमडिला, नामदफा, राष्ट्रीय उद्यान, तवांग तथा शिलोंग गांव को शामिल किया गया। किस माध्यम से विद्यार्थियों को आप भ्रमण किए गए दो राज्यों को इंगित करने को कहेंगे? तो नागालैंड यानी नागालैंड एवं त्रिपुरा एक समय रेखा पर, मिजोरम एवं मेघालय पर मानचित्र पर, मणिपुरी एवं सिक्किम एक समय रेखा पर या अरुणाचल प्रदेश एवं मणिपुर एक मानचित्र पर। तो आपका जो आंसर हो जाता है वो आपका हो जाता है अरुणाचल प्रदेश एवं मणिपुर एक मानचित्र पर, आपका फोर ऑप्शन राइट हो जाता है। उसके बाद चलते हैं आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान की समसामयिक समझ अध्यापकों को निम्नलिखित सभी को करने को प्रोत्साहित करती है, केवल इसको छोड़कर। इसमें देखना है कि कौन से छोड़कर सभी को करती है। तो शिक्षार्थियों को कक्षा में विकसित ज्ञान को मूर्त परिस्थितियों में उपयोग करने के लिए अवसर देना। उसके बाद देखिए अवसर देने की बात जहाँ पे आ रही है और यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, केवल उसको छोड़कर। फिर है शिक्षार्थियों को दूसरे के स्थानीय अनुभव को पढ़ने तथा स्वयं के अनुभवों को खोजने के लिए। उसके बाद है प्रश्नों के समान उत्तर देने के लिए शिक्षार्थी को प्रोत्साहन देना, जिससे कि सभी बेहतर बन सकें, और शिक्षार्थियों को दी गई विषय वस्तु पर प्रश्न बनाने की क्षमता के लिए प्रशंसा करना तथा उसे अधिगम की जांच के लिए वेद स्वीकारना। तो इस अकॉर्डिंग आपका जो राइट आंसर हो जाता है वो आपका थर्ड ऑप्शन, यानी कि प्रश्नों के समान उत्तर देने के लिए शिक्षार्थियों को प्रोत्साहन देना जिससे कि सभी बेहतर बन सकें। तो आपका थर्ड ऑप्शन राइट हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप लोगों का देखिए ये पेपर भी सॉल्व हो जाता है। जो फर्स्ट पार्ट हम देखिए पिछले वीडियो में लेकर आए थे, ये आपका सेकंड पार्ट हो जाता है। तो इस अकॉर्डिंग आपका ये पूरा पेपर सॉल्व हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नया टॉपिक लेकर जो आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होगा, जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प कराएगा। उसके साथ तब तक के लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, थैंक यू.